शिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार। mk education channel में आपका स्वागत है। साथियों, अगर अभी तक आपने मेरे mk education channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए एवं बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसी ही महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेगा एवं शिक्षा विभाग की अन्य जानकारियों का नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रहेगा। साथियों, आप ब्रिज कोर्स संबंधी जितने भी महत्वपूर्ण वीडियो हैं उनको आप यूट्यूब में mk education के नाम से सर्च करके इस प्रोफाइल के आधार पर प्लेलिस्ट से इन वीडियो को प्राप्त कर सकते हैं। आइए साथियों, आज हम लर्निग आउटकम पर आधारित लर्निंग ऐप सामग्री के अंतर्गत कक्षा 6वी विषय_हिंदी की महत्वपूर्ण अभ्यास को जानेंगे जो ब्रिज कोर्स पे आधारित है। आइए शुरू करते हैं। कक्षा 6वी खंड अ हिंदी, पेज नंबर हमारा दूसरा दिया गया है। इसके अंतर्गत आज हम सुनना और सुनाना, आइए इसके लर्निग आउटकम को एक बार हम केयरफुल रीड कर लेते हैं। सुनी अथवा पढ़ी हुई रचनाएं हास्य, साहसिक, सामाजिक आदि घटनाओं पर साहसिक कविता, कहानी आदि की विषय वस्तु, घटनाएं, चित्रों और पात्रों, शीर्षक आदि के बारे में बातचीत करते हैं, प्रश्न पूछते हैं, अपनी टिप्पणी देते हैं, अपनी बात के लिए तर्क भी देते हैं एवं निष्कर्ष निकालते हैं। साथ ही यहाँ पे पाठ्य सामग्री के अंतर्गत हम देखेंगे आज पाठ 9 रम्मो और कल्लो। पेज नंबर हमारा दूसरा है। बहुत ही मज़ेदार कहानी है ये। यहाँ पे इसका सारांश दिया गया है। आइए इसको एक बार हम पढ़ते हैं। रधिया हमारे घर की साफ सफाई करती थी। कभी-कभी उसकी दोनों लड़की लड़कियाँ उसके साथ आ जाती थी। एक दिन सफाई करने रम्मो और कल्लो आई। मुझे उनमें अपनी पुत्रियों रेखा और रमा का भास हुआ। सोचने लगा कि क्या इनका सारा जीवन यूं ही व्यतीत होगा, क्यों ये पढ़ लिख नहीं सकती। मैंने रम्मो से पूछा, रम्मो बिटिया, तुमने पढ़ाई लिखाई नहीं की? नहीं बाबूजी, हमारे परिवार में कोई पढ़ा नहीं, कोई नहीं पढ़ता। क्या तुम पढ़ना लिखना चाहोगी? क्या तुम्हारा मन विद्यालय जाने को होता है? होता है, पर क्या करें बाबूजी, अगर हम विद्यालय जाएंगे जाने लगेंगे तो माँ का काम कौन करेगा? क्या मैं तुम्हारी माँ से इस बारे में बात करूँ? कर लीजिए बाबूजी, रम्मो ने ऐसा कहा। अब इसके अंतर्गत जो प्रश्नों का निर्माण हो रहा है हम उनके उत्तरों को जानेंगे। पेज नंबर हमारा तीसरा है। अभ्यास नंबर पहला है, उपयुक्त गद्यांश के आधार पर नीचे दिए गए प्रश्नों के सही उत्तर पर सही का निशान लगाइए। रम्मो की माँ का क्या नाम था? तो रम्मो की माँ के यहाँ पे का नाम रधिया था। चार ऑप्शन में से हमने उत्तरों को यहाँ पे चुना है। इस गद्यांश का शीर्षक क्या हो सकता है? तो रम्मो और कल्लो, बाबूजी घर की सफाई, रेखा और रमा। तो हमने उत्तर लिखा है रम्मो और कल्लो। प्रश्न नंबर तीसरा है, तुमने पढ़ाई लिखाई नहीं की, यह प्रश्न किसने किया था? तो राम रधिया ने की थी, बाबूजी से, रधिया से, बाबूजी से, रम्मो से, कल्लो से। तो बाप रम्मो से बाबूजी ने किया था। रम्मो ने स्कूल ना जाने का कारण क्या बताया था? पढ़ाई में अरुचि, अधिक उम्र, माँ के काम में सहायता या परिवार की अनुमति ना होना। तो उत्तर था माँ के काम में सहायता। सा नंबर का उत्तर आएगा। अभ्यास नंबर दूसरा देखते हैं। उपयुक्त गद्यांश पढ़कर नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर लिखिए। बाबूजी ने यह क्यों सोचा कि क्या रम्मो और कल्लो का सारा जीवन यूं ही व्यतीत होगा? तो उत्तर देखते हैं। जब रम्मो और कल्लो अपने माँ के यहाँ साफ माँ के साथ साफ सफाई करने आते हैं, तब बाबूजी को उन दोनों बच्चियों में अपनी पुत्रियों का आभास होता है। इसलिए बाबूजी ने सोचा कि क्या ये दोनों का सारा जीवन यूं ही व्यतीत होगा। पेज नंबर तीसरा कंप्लीट होता है। अब हम आते हैं पेज नंबर चौथे पे। प्रश्न नंबर दूसरा है, क्या आप रम्मो के विद्यालय ना जा पाने के तर्क से सहमत हैं? यदि हाँ तो क्यों और यदि नहीं तो क्यों? तो हमने लिखा है नहीं, हम रम्मो के विद्यालय ना जा, जा, जा पाने के तर्क से सहमत नहीं हैं, क्योंकि रम्मो विद्यालय में जाकर कुछ पढ़ाई कर सकती है तथा अपना भविष्य संवार सकती है। प्रश्न नंबर तीसरा है, क्या रम्मो और कल्लो की माँ उन्हें स्कूल भेजने के लिए तैयार हुई होगी? कारण सहित लिखिए। तो उत्तर लिखा है हमने, रम्मो और कल्लो की माँ उन्हें स्कूल भेजने के लिए तैयार न हुई क्योंकि उनकी दोनों बच्चियाँ माँ के कार्यों में हाथ बटाती थी, परंतु बाबूजी के समझाने में रधिया उन दोनों को विद्यालय भेजने के लिए तैयार हो गई। अगला प्रश्न देखते हैं, मूल्यांकन नंबर एक। अपने आसपास में घटित किसी देखी सुनी या पढ़ी हुई घटना के बारे में लिखिए जिसमें किसी बालिका या बालिका ने काम करते हुए अपनी शिक्षा पूरी की हो। तो हमने लिखा है, हाँ, हमने अपने आसपास सुहानी नाम की लड़की की घटना को सुना है जो पढ़ाई के साथ साथ अपने माता पिता के कार्यों में हाथ बटाती थी। सुहानी खेतों में अपने माता पिता के साथ सुबह और शाम को कार्य करती थी तथा विद्यालय समय में विद्यालय जाकर खूब पढ़ाई करके डॉक्टर बन गई। बच्चे यहाँ पे अपने क्षेत्र में जो भी घटना उन्हें पता है किसी ऐसी कहानी के बारे में, तो उसे यहाँ पे फिलअप करेंगे। प्रत्येक बच्चे का उत्तर यहाँ पे अलग-अलग हो सकता है। अब देखते हैं हम, छत्रपति_शिवाजी से संबंधित एक पाठ दिया गया है, बहुत ही अच्छा पाठ है ये। पेज नंबर हमारा पांचवा है। युवा होने पर शाहजी शिवा का बीजापुर, बीजापुर दरबार ले गए। उन्होंने शिवा से बादशाह मोहम्मद शाह आलम को दरबारी ढंग से प्रणाम कोनिश करने को कहा। बादशाह प्रजा पर अत्याचार करने के लिए कुख्यात था। शिवाजी मन ही मन यह सोचते हुए चुपचाप खड़े रहे। शाहजी ने शिवाजी के स्वाभिमान को भांप कर उन्हें पुनः भेज दिया। शिवाजी ने वीर मालवी योद्धाओं को संगठित कर अपनी स्वराज स्थापित करने की इच्छा को साकार करना आरंभ कर दिया। उन्होंने तोरण दुर्ग पर आक्रमण करने कर उसे जीत लिया। आइए इससे रिलेटेड हम प्रश्नों के उत्तरों को जानते हैं। पहला प्रश्न दिया है, गद्यांश में वर्णित घटनाएं शिवाजी के किन गुणों को व्यक्त करती है? तो उत्तर लिखा है, गद्यांश में वर्णित घटनाएं शिवाजी के निम्नलिखित गुणों को व्यक्त करती है, जैसे वीरता, उदारता, साहसी, स्वाभिमानी, दयालुता के गुणों को व्यक्त करती है। अगला दूसरा प्रश्न है, शिवाजी ने बादशाह मोहम्मद शाह आलम को कोनिश क्यों नहीं की थी? तो उत्तर लिखा है, शिवाजी ने बादशाह मोहम्मद शाह आलम को कोनिश प्रणाम इसलिए नहीं किया क्योंकि मोहम्मद शाह आलम बहुत ही अत्याचारी शासक था। वह प्रजा पर अपना अधिकार या रोब दिखाता था। उसकी अत्याचारी प्रवृत्ति के कारण शिवाजी ने कोनिश या प्रणाम नहीं किया। पेज नंबर पांचवा कंप्लीट होता है। अब हम आते हैं पेज नंबर छठवें पे। शिवाजी के मन में कौन सी इच्छा थी, उन्होंने उसे किन की सहायता से साकार किया? तो उत्तर है, शिवाजी के मन में स्वराज स्थापित करने की इच्छा थी। उन्होंने यह कार्य मावली योद्धाओं को संगठित कर संपन्न किया। अभ्यास नंबर पांचवा है, दिए गए गद्यांशों के आधार पर शिवाजी के गुण को प्रदर्शित करने वाली कम से कम तीन घटनाएं अपने शब्दों में लिखे। तो उत्तर लिखा है, शिवाजी ने मावली योद्धाओं के माध्यम से स्वराज की स्थापना की। दूसरा है, शिवाजी ने वीरतापूर्वक आलम शाह को परास्त कर शोषणकारी नीतियों का दमन किया। तीसरा है, शिवाजी ने अपने साहस से तोरण दुर्ग पर विजय प्राप्त की। तो ये उसकी उसके गुणों को, शिवाजी के गुणों को प्रदर्शित करने वाली तीन घटनाएं थी। मूल्यांकन नंबर दूसरा देखते हैं। अपनी कल्पना के अनुसार निम्नलिखित में से किसी एक पर हास्य कविता लिखो। जैसे दिया है, सोचो कितने न्यारे होते लंबे सींग हमारे होते। दूसरा है, कितने मजे हमारे होते सुंदर पंख हमारे होते। तीसरा है, सोचो हमको कैसा लगता यदि हमारी नाक ना होती। और चौथा है, सोचो कितने काम ना होते यदि हमारे कान ना होते। तो इसमें से जो बच्चों को पसंद लग रहा है उस पर अपनी हास्य कविता लिख सकते हैं। जैसे लिखा है, यदि हमारी नाक ना होती सुगंध प्राप्त ना करते हम। सोचो यदि नाक ना होती कैसे दिखते हम। सोचो यदि नाक ना होती फूलों की खुशबू कैसे लेते हम। यदि नाक ना होती तो चश्मा कहाँ लटकाते हम। इस प्रकार हम कविता लिख सकते हैं। प्रत्येक बच्चे की कविता अलग-अलग हो सकती है। तो साथियों, आज हमने रम्मों और कल्लो पाठ एवं शिवाजी पाठ से संबंधित समस्त अभ्यासों के उत्तरों को जाना है। ऐसी ही महत्वपूर्ण वीडियो पाने के लिए आप मेरे mk education चैनल पर बने रहिए। आगे के भी वीडियो आप mk education चैनल से प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद।